गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो आज हम करने जा रहे हैं नंबर ऑफ ज़ीरो का पार्ट टू। पार्ट वन में हमने क्या करा था, नंबर ऑफ ज़ीरो निकाली थी, किसमें, फैक्टोरियल वाले केस में, जिसमें वन टू थ्री फोर करते करते हंड्रेड तक नंबर हैं या वन टू टेन तक जितने भी लगातार नंबर हैं उसमें हमने नंबर ऑफ ज़ीरो निकाली थी। लेकिन ऐसे भी बहुत सारे केस आएंगे जिसमें लगातार नंबर नहीं हो, तो आज हम उसी केस के बारे में सारी डिस्कस करेंगे। ठीक है, देखिए अब अगर मान लीजिए आपके सामने क्वेश्चन है ten into twenty into thirty करते करते वन थाउजेंड तक। अब आप इसमें बताओ नंबर ऑफ ज़ीरो कितनी आएंगी। दस से लेकर एक हज़ार तक सारे नंबर आपको दे रखे हैं। ट्राई करो एक बार, इसमें क्या आंसर आएगा। ये ध्यान रखना, यहाँ पे आपने ये नहीं देखना कि आ, आ, अगर आप ये सोचो कि ये सीधा एक हज़ार फैक्टोरियल है और वहाँ से आप नंबर ऑफ ज़ीरो निकालने लग जाओ, क्योंकि वन थाउजेंड फैक्टोरियल तब होता है जब एक से लेकर एक हज़ार तक सारे नंबर हों, one two three four five six इस तरह। अभी ये बीच बीच में से नंबर है दस, उसके बाद डायरेक्ट बीस आ गया, उसके बाद डायरेक्ट तीस आ गया, यानी बीच वाले सारे नंबर मिसिंग है, तो ये फैक्टोरियल नहीं है। ठीक है, तो बताइए इसका आंसर क्या आया है। ट्राई करो भाई जल्दी से एक बार। कुछ बच्चे ऐसा जरूर सोच रहे होंगे कि भाई एक जीरो यहाँ पे है, एक जीरो यहाँ है, दो जीरो हो गई, तीन जीरो यहाँ पे, करते करते नब्बे तक एक जीरो, सौ में दो जीरो, फिर एक सौ दस में काउंट करने स्टार्ट हो जाएंगे। बट आप ऐसे करोगे तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, क्योंकि बहुत सारी जीरो इसमें मिसिंग होगी। अब इसको करना कैसे है, देखो आप एक चीज़ मुझे बताओ, क्या आप यहाँ से कुछ कॉमन ले सकते हो? क्या इसमें से कुछ कॉमन आ सकता है? आप बोलोगे बिल्कुल आ सकता है सर। कितना आएगा कॉमन? टेन। अगर आपने दस कॉमन लिया तो अंदर क्या बचेगा ये बताओ। अगर आपने दस कॉमन लिया अंदर बचेगा एक, बीस में से दस कॉमन लिया तो कितना बचेगा दो, यहां कितना बचेगा तीन, करते करते यहां बचेगा सौ। बच्चों क्या ये ठीक है, इसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है? मुझे ही बताओ, क्या ये लाइन मैंने बिल्कुल ठीक लिखी है क्या? हमने क्या करा, दस से लेकर एक हज़ार में से दस कॉमन ले लिया तो एक दो तीन करते करते सौ तक इस तरह ये सारे नंबर बच गए। लेकिन इसमें थोड़ी सी मिस्टेक है, आप खुद देखो। एग्जाम्पल लेता हूं मैं, two into four into six, two into four into six की मैं बात करूं तो यहां से अगर मैं कॉमन लूं टू, अगर मैं यहां से टू कॉमन लूं तो अंदर कितना बचेगा इसके अकॉर्डिंग एक, यहां बचेगा दो, यहां बचेगा तीन। अब जब मैं ये मल्टीप्लाई कंप्लीट करूं तो रियल में तो ये नंबर कितना था, ये नंबर था फोर्टी एट, लेकिन जब मैंने यहां मल्टीप्लाई करी तो ये नंबर आया बारह। इसका मतलब ये गलत है, आप इसको ठीक नहीं कह सकते। यही बात है ना।
तो आपने क्या ध्यान रखना है, अगर बीच में मल्टीप्लाई का सिंबल होता है तो कॉमन नहीं निकल सकता। हाँ, अगर यहाँ बीच में प्लस का सिंबल होता, यानी मैं ये कहता two plus four plus six, अब इसमें से टू कॉमन ले लो, one plus two plus three, अब ये रियल में कितना था ट्वेल्व, ये कितना है सिक्स इंटू टू, ये भी ट्वेल्व है। यानी अगर बीच में प्लस का सिंबल है तो आप कॉमन ले सकते हो, लेकिन जब बीच में मल्टीप्लाई का सिंबल आएगा ना तो कॉमन नहीं आएगा, ठीक है। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है। हाँ, यहां से आप कॉमन ले सकते हो, लेकिन आपको ये देखना पड़ेगा अगर बीच में मल्टीप्लाई का सिंबल है तो अगर मैं दो कॉमन ले रहा हूं तो दो हर नंबर में से कॉमन आएगा, दो यहां से भी कॉमन आएगा, यहां से भी और यहां से भी, यानी कुल मिला के two raise to power three common आएगी, ठीक है। तो जितने भी नंबर है हर नंबर में से दो कॉमन आएगा। तो ये टोटल कितना हो गया एट इंटू में थ्री इंटू टू सिक्स, अब ये आपका मैच कर गया फोर्टी एट, ठीक है। तो ये बात आपने ध्यान रखनी है कि अगर हमारे नंबर के बीच में मल्टीप्लाई का साइन होता है तो हर नंबर में से कॉमन निकलता है। तो यही चीज यहां भी तो अप्लाई होगी ना, दस बीस तीस करते करते एक हजार में से आपने दस कॉमन लिया, बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, इसका मतलब ये हर नंबर में से कॉमन आएगा। अब ये टोटल कितने नंबर हैं यहां से आपको पता लग गया होगा, टोटल ये सौ नंबर हैं। तो अगर ये टोटल सौ नंबर हैं तो ten raise to power hundred common आएगा, ठीक है। क्लियर हो गई बात, ten raise to power hundred, क्यों? क्योंकि ये टोटल मिला के सौ नंबर है। और जब हम यहां से ten raise to power hundred common लेंगे तो हमारे पास क्या बचेगा, देखो मुझे नंबर ऑफ जीरो निकालनी है। Ten raise to power hundred में कितनी जीरो होती है, देखो ten raise to power one, one zero, ten raise to power two, two zero, ten raise to power three, three zero, यानी जितनी दस की पावर बढ़ाते रहेंगे उतनी zero. Ten raise to power hundred में हमारी हंड्रेड जीरो आ जाएंगी। अब उसके बाद जब एक से लेकर सौ तक मैं मल्टीप्लाई करूं, अब वन से लेकर हंड्रेड तक मल्टीप्लाई हमारी हंड्रेड फैक्टोरियल होती है। हंड्रेड फैक्टोरियल में आपको पता होगा कितनी जीरो आएंगी, हमने लास्ट क्लास में करा था। हंड्रेड फैक्टोरियल में आती है ट्वेंटी फोर जीरो, तो हंड्रेड जीरो यहाँ से, ट्वेंटी फोर जीरो यहाँ से, टोटल मिला के इसके एंड में आएगी वन ट्वेंटी फोर जीरो, ठीक है। इसमें कोई डाउट? क्लियर हो गया होगा, मैं एक बार रिपीट कर देता हूं। देखो क्वेश्चन क्या था, टेन ट्वेंटी थर्टी करते करते वन थाउजेंड तक आपको जीरो निकालनी थी, इसके एंड में कितनी आएगी। जब हमने इसमें से कॉमन लेना चाहा तो यहाँ से ten raise to power hundred common आया, क्यों? क्योंकि बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, और जब बीच में मल्टीप्लाई का साइन होता है तो हम क्या करते हैं, हर नंबर में से कॉमन लेते हैं। तो जब मैंने टेन कॉमन लिया तो वन टू थ्री करते करते हंड्रेड तक बच गया, यानी ये टोटल मिला के जो नंबर है ना ये सौ है, इसीलिए ten raise to power hundred common आया। अब दस की पावर एक में एक जीरो, दस की पावर दो में दो जीरो, दस की पावर तीन में तीन जीरो, तो दस की पावर सौ में टोटल मिला के सौ जीरो हो गई। तो सौ जीरो यहां से आ गई। एक से लेकर सौ की मल्टीप्लाई होता है हंड्रेड फैक्टोरियल, हंड्रेड फैक्टोरियल में हमने पढ़ा था चौबीस जीरो, मैं दोबारा बता भी देता हूँ कैसे आई थी। फैक्टोरियल के केस में हम इस तरह डिवाइड करते हैं, पाँच से डिवाइड करेंगे ये आएगा बीस, पाँच से डिवाइड करेंगे चार, टोटल मिला के इसमें कितने आ गई चौबीस जीरो। ठीक है, याद है ना ये। तो यहाँ से चौबीस जीरो आ गई, सौ यहाँ थी, टोटल मिला के इसके एंड में आ जाएगी एक सौ चौबीस जीरो। क्लियर होगी बात ये। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन मैं इसी के ऊपर ही एक बार लिख देता हूं। अगला क्वेश्चन है सिर्फ इवन नंबर यानी two into four into six into eight, इस तरह करते करते वन थाउजेंड तक, इसके एंड में कितनी जीरो आएंगी ये ट्राई करो। अब की बार हमने सिर्फ इवन नंबर लिए हैं, दो चार छः आठ करते करते एक हज़ार तक, तो बताएं भाई इसके एंड में कितनी जीरो आएंगी। अभी भी ये कॉन्टिन्यूस नंबर नहीं है, ध्यान रखना, फैक्टोरियल नहीं ले सकते आप सीधा। देखिए अब अगर हम बात करें नंबर ऑफ जीरो की, तो नंबर ऑफ जीरो किससे बनती है? हमें पता है कि नंबर ऑफ जीरो बनता है टू और फाइव के पेयर से। जीरो बनेगी हमेशा दो और पांच के पेयर से। तो अगर मैं यहां पे देखूं, क्या यहां पे पांच मिलेगा? ये सिर्फ इवन नंबर है, यहां पांच मिलेगा ही नहीं। क्यों? पांच देखो यहां भी नहीं है, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस कहीं भी नहीं आएंगे वो पांच। तो अगर यहां पांच नहीं मिलेगा, इसका मतलब मैं ये कह सकता हूं यहां पे दो और पांच का पेयर ही नहीं बनेगा। अगर यहां दो और पांच का पेयर नहीं बनेगा तो जीरो कहां से आएगी? आपको ये देखना है ना कि फिर जीरो आएगी कहां से। इवन नंबर मल्टीप्लाई करते टाइम यहां पे एक दस आएगा, आठ के बाद एक जीरो यहां पे आ गई। अगली जीरो डायरेक्ट कहां पे आएगी? बीस पे, क्योंकि बारह, चौदह, सोलह, अठारह इनमें कोई भी पांच नहीं है, तो सीधा बीस में जीरो आई। अगली जीरो तीस में, अगली जीरो चालीस में, करते करते हजार तक। इसका मतलब ये हो गया इसके अंदर भी नंबर ऑफ जीरो इतनी ही रहेंगी जितनी इसमें है, क्योंकि इसके अंदर भी जीरो तो कहां से बन रही है, दस, बीस, तीस से ही तो बन रही है। यानी इस क्वेश्चन का आंसर भी डायरेक्ट वन ट्वेंटी फोर आ जाएगा, वन ट्वेंटी फोर जीरो। क्लियर होगी बात? क्योंकि यहाँ पे पांच नहीं है, पांच नहीं है तो दो के साथ पेयर नहीं बन पाएगा, इसलिए जीरो आएगी सिर्फ जो यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर ऑलरेडी है नंबर दस, बीस, तीस, चालीस। तो सेम क्वेश्चन ये हो गया। हाँ, इसको करने का तरीका आपका ये वाला भी हो सकता था, जैसे आपने इस क्वेश्चन को सोल्व करा आप इसे भी वैसे ही सोल्व करिए। दूसरा तरीका इसका ये भी है कि हम क्या करेंगे, अब की बार कॉमन लेंगे, दो चार छः आठ में कॉमन क्या निकलेगा, इसमें कॉमन निकलेगा दो। अगर दो कॉमन निकल गया अंदर कितना बचेगा वन, यहां कितना बचेगा टू, यहां कितना बचेगा थ्री, यहां कितना आएगा फोर, करते करते यहां तक कितना आ जाएगा फाइव हंड्रेड।
अब एक चीज देखो कि दो कितनी यहाँ पे पावर आएगी, क्योंकि मल्टीप्लाई है तो एक की दो तो आएगा नहीं। कितने नंबर है ये यहाँ से यहाँ तक, एक से लेकर 500 तक लगातार दिखा रहा है, यानी ये 500 नंबर है, यानी टू रेस टू पावर 500 आ जाएगी। अब दो की पावर 500 में तो एक भी जीरो नहीं होती, क्योंकि जीरो तो टू इंटू फाइव के पेयर से बनती है, खाली टू जीरो नहीं बना सकता, इसलिए जीरो कहां से आएगी, एक से लेकर 500 की मल्टीप्लाई यानी 500 फैक्टोरियल हमारी जीरो बनेगी यहां से। अब 500 फैक्टोरियल में जीरो कितनी होती है आपको ये देखना है। अगर इसमें जीरो निकालनी है तो मैं डिवाइड करके देखता हूं, पहले 5 पे करेंगे 100, फिर 5 पे डिवाइड करेंगे 20, फिर 5 पे डिवाइड करेंगे 4, तो टोटल मिला के इसके एंड में आ गई 1240 और ये आपका आंसर हो गया। क्लियर होगी बात, इसमें कोई डाउट तो नहीं है? बताएं भाई जल्दी से। क्या देखा हमने, एक से लेकर 500 की मल्टीप्लाई आई, क्यों? क्योंकि जब मैंने इसमें से दो कॉमन लिए तो 1 2 3 4 5 इस तरह करते करते 500 तक बच गया। अब 1 टू 500 टोटल मिला के 500 फैक्टोरियल है, उसमें जब मैंने 5 से डिवाइड करना स्टार्ट करा तो टोटल जितना भी आया उनको ऐड करके 124 लास्ट में बच जाएगी जीरो। क्लियर होगी बात? तो इवन नंबर के एंड में हमारी 124 जीरो आ जाएगी। ठीक है, अब इवन नंबर में आपको पता लग गई। अगर मैं आपसे पूछूं ओड नंबर, उसमें कितनी जीरो आएंगी ओड नंबर में, यानी 1 3 5 7 करते करते ट्रिपल नाइन तक, इसमें बताओ इसके एंड में कितनी जीरो आएंगी, 1 3 5 7 करते करते बताओ। अगर इवन में हमारी 124 जीरो है तो ओड में कितनी जीरो आएंगी? देखिए हमें पता है जीरो बनती है हमारी टू इंटू फाइव के पेयर से। अब अगर मैं ओड नंबर की बात करूं, यहां 5 तो बहुत सारे मिलेंगे, 5 15 25 35 सारे ओड नंबर है, लेकिन क्या यहां पे 2 मिलेगा? नहीं मिलेगा, क्योंकि 2 तो इवन नंबर है ना, तो 2 हमारा इस पूरी सीरीज में कहीं भी नहीं है। जैसे इवन के अंदर 5 नहीं था तो हमने क्या देखा था कि 0 10 20 30 40 से निकल के आई। अब यहाँ पे 2 नहीं है तो पेयर यहाँ नहीं बनेगा, लेकिन यहाँ इस सीरीज में क्या कोई 0 है? 1 3 5 7 9 11 13 17 19 21 23 27 25 जितने भी नंबर आएंगे कहीं भी 0 नहीं है। इसका मतलब यहाँ ना तो पेयर बन रहा, ना ही ऐसा कोई नंबर है जिसमें खुद 0 हो, इसीलिए इसके आखिरी में 0 0 यानी कोई भी 0 नहीं आएगी। क्लियर होगी बात? ठीक है, इसमें डाउट तो नहीं है ना?
ठीक है, तो हमने इस तरह देखा कि इवन में अगर 124 आती है तो ओड में एक भी जीरो नहीं आती। चलिए अगला क्वेश्चन देता हूं मैं आपको। One raise to power two, two raise to power three, three raise to power four, four raise to power five, करते करते twenty eight raise to power twenty nine. बताइए इसमें कितनी जीरो आएंगी? टोटल मिला के इसमें कितनी जीरो आएंगी बताओ। अभी भी ये लगातार नंबर है, आपने देखा हो तो एक दो तीन चार पाँच छः सारे लगातार नंबर आएंगे। देखिए नंबर दिखने में हो सकता है आपको बड़े बड़े लग रहे हो, लेकिन क्वेश्चन बेहद आसान है। कैसे आसान है? अगर मैं पावर को छोड़ दूं तो नंबर देखिए one two three four five six continuous number है। अगर ये पावर ना होती तो, तो मैं डायरेक्ट 28 फैक्टोरियल लिख के नंबर ऑफ जीरो निकाल देता। लेकिन अब मैं अगर यहां बात करूं, देखो पावर में क्या है, हमने जितने भी नंबर लिखे हैं ना, पावर उससे एक बढ़कर है। तो अगर मैं यहां पे बनाऊं जीरो कहां बनेगी? पहली बात हमें पता है कि लगातार जब, जब नंबर होते हैं तो उस क्वेश्चन में जितने पांच होते हैं उतनी ही जीरो होती है ना, क्योंकि लगातार नंबर में पांच कम होते हैं। तो अगर पांच कम होते हैं तो पेयर उसी के अकॉर्डिंग बनते हैं। तो हमें बस ये देखना है कि इस नंबर में कितने पांच हैं। पहला पांच क्या है, कहां पे आएगा? Four raise to power five इसके बाद आएगा, यानी पहला पांच होगा five raise to power six. पांच की पावर छह में टोटल छह पांच होंगे, क्योंकि पांच की पावर छह का मतलब क्या हो गया कि आप छह बार पांच की मल्टीप्लाई करो, ये होती है पांच की पावर छह। ठीक है, अगला पांच क्या आएगा, जब पांच की पावर छह आ गई तो उसके बाद जब मैं आगे जाऊंगा तो आगे आएगा दस, इसके अंदर पांच होगा, और टेन रेस टू पावर तो इलेवन मिलेगी, क्योंकि हर नंबर की जो पावर है वो उससे एक ज्यादा है। अगला पांच कहां पे आएगा, अगला पांच आएगा पंद्रह में, पंद्रह की पावर कितनी मिलेगी, सोलह। अगला पांच कहां आएगा, अगला पांच आएगा बीस में, बीस की पावर कितनी मिलेगी, इक्कीस। अगला पांच कहां पे आएगा, अगला पांच आएगा पच्चीस में, पच्चीस की पावर छब्बीस, टोटल कितने हो गए, बावन, फिफ्टी टू। ये ध्यान रखना, यहां पे आप छब्बीस लिखने की ट्राई करोगे लेकिन आप भूल गए कि पच्चीस के अंदर भी तो दो पांच है, पच्चीस के अंदर भी दो पांच है ना, तो पच्चीस के अंदर पहले वाले पांच की पावर छब्बीस, दूसरे पांच की पावर छब्बीस, तो छब्बीस प्लस छब्बीस टोटल पांच हो गए बावन। ठीक है, क्योंकि इसके अंदर दो पांच थे। और अब टोटल नंबर ऑफ पांच कितने हो गए, इन सबको ऐड करो, ये प्लस में ये, जब मैं ऐड करूंगा छह प्लस ग्यारह प्लस सोलह प्लस इक्कीस प्लस बावन, कितना आ जाएगा देखो, दो और एक तीन और छः नौ दस और छः सोलह, एक कैरी पाँच छः दो आठ नौ दस, यानी इसके अंदर टोटल एक सौ छः पाँच आएंगे, यानी जीरो भी वन हंड्रेड सिक्स होगी। क्लियर होगी बात ये? क्या देखा हमने यहाँ पे? जब हमने देखा one raise to power two, two raise to power three, three raise to power four, four raise to power five, इस तरह करते करते दे रखा है, तो हमने बस ये देखना है कि कॉन्टिन्यूस नंबर में कितने पांच हैं, जितने पांच होंगे उतनी ही जीरो आएंगी। तो जब मैंने देखा यहाँ पे कि पांच की पावर छः, इसके अंदर छः पाँच, दस की पावर ग्यारह के अंदर ग्यारह, पंद्रह की पावर सोलह इसके अंदर पंद्रह सोलह, बीस की पावर इक्कीस के अंदर इक्कीस, पच्चीस की पावर छब्बीस के अंदर छब्बीस नहीं आएंगे क्योंकि पच्चीस के अंदर खुद दो पाँच हैं, तो छब्बीस दूनी बावन पाँच आएंगे। तो इन सबको ऐड करा, टोटल आ गए वन हंड्रेड सिक्स। तो जितने पाँच होंगे उतनी ही इसमें जीरो आ जाएगी। क्लियर होगी बात? चलें अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन 18 फैक्टोरियल प्लस 19 फैक्टोरियल, इसमें कितनी जीरो आएंगी ये ट्राई करो। 18 फैक्टोरियल प्लस 19 फैक्टोरियल, जल्दी से ट्राई करें, आंसर बताएं क्या आएगा। करिए ट्राई जल्दी। कुछ बच्चे इसका आंसर निकालेंगे 6। क्या आपका भी 6 आया है? यानी क्या सोचा होगा कि 18 फैक्टोरियल को हमने जब फैक्टोरियल क्योंकि दे रखा है तो मैंने 5 से डिवाइड करा, 3 यहाँ पे जीरो आई, जब मैंने 5 से यहाँ डिवाइड करा 3 यहाँ पे आई, टोटल मिला के 6 जीरो आ गई, है ना। कुछ बच्चों ने ये सोचा होगा। लेकिन आप एक मुझे चीज बताएं, अगर मैंने एक नंबर लिया 3000 जिसके आखिरी में 3 जीरो है, इसमें मैं जोड़ दूं एक 4000, इसके आखिरी में भी 3 जीरो है, क्या 3 जीरो वाले एक नंबर में 3 जीरो वाला दूसरा नंबर जोड़ दो, क्या 6 जीरो बन जाती है? नहीं, 3 जीरो ही रहती है, क्योंकि हमने जोड़ा है, मल्टीप्लाई नहीं करा। तो आप ऐसे नहीं कर सकते 3 जीरो यहां 3 जीरो यहां, टोटल मिला के 6, गलत हो जाएगा। फिर क्या आंसर आएगा अगर 6 नहीं आएगा? फिर आप सोच रहे हो 3 आना चाहिए भाई, अब जरूरी नहीं है 3 आए, 3 भी जरूरी क्यों नहीं है? मान लीजिए मैं यहां पे 7000 जोड़ता, 3000 में 7000 जोड़ेंगे तो ये बनेगा 10000। अब 10000 में टोटल कितनी जीरो बन गई? 4। तो यानी ये भी पॉसिबल है कि इसमें 3 जीरो आ जाए, ये भी पॉसिबल है इसमें 4 जीरो आ जाए। तो अब अगर ये पॉसिबिलिटी दोनों है तो हम कैसे पता लगाएंगे कि इसका आंसर ठीक क्या है? उसका तरीका क्या है? देखो 18 फैक्टोरियल का मतलब क्या होता है? 1 से लेकर 18 तक सभी नंबर की मल्टीप्लाई।
19 फैक्टोरियल का क्या मतलब होता है? 1 से लेकर 19 तक सभी नंबर की मल्टीप्लाई। अगर मैं इन दोनों में से कुछ कॉमन निकालना चाहूं तो क्या कॉमन निकलेगा? छोटे वाला नंबर हमेशा कॉमन आता है, क्योंकि 1 से 18 की मल्टीप्लाई ये है, इसके अंदर भी तो 1 से 18 की मल्टीप्लाई आती होगी ना, क्योंकि ये 1 से लेकर 19 तक की मल्टीप्लाई है। तो अगर मैं 1 से लेकर 18 की मल्टीप्लाई यानी 18 फैक्टोरियल कॉमन ले लूं तो अंदर क्या बचेगा? 18 फैक्टोरियल सारा ही बाहर ले लिया तो अंदर बच गया 1। 19 फैक्टोरियल में से 18 फैक्टोरियल कॉमन ले लिया तो अंदर बच गया 19। ये ध्यान रखना 19। कैसे? 1 से लेकर 19 की मल्टीप्लाई में से पहले 1 से 18 की मल्टीप्लाई बाहर ले ली तो आखिरी टर्म 19 ही तो बच गई। यानी अब क्वेश्चन क्या हो गया? 18 फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में 20। जब तक नंबर मल्टीप्लाई में नहीं आते ना तब तक उसमें नंबर ऑफ जीरो नहीं निकाल सकते, क्योंकि प्लस वाले केस में जीरो चेंज हो सकती है, लेकिन मल्टीप्लाई वाले केस में जीरो एग्जैक्ट उतनी आती है जितनी रियल में होती है। हमने स्टार्टिंग में कई सारे मल्टीप्लाई करके देखी थी, नंबर ऑफ जीरो बताओ। तो आपको क्या करना होता है, जब भी प्लस में दे रखा है ना, आपने बस यही देखना है कि आप किस तरह उसको मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करेंगे। और मल्टीप्लाई में कन्वर्ट करने का तरीका आपको पता है कि कॉमन निकाल लो, कॉमन निकाल के ये 20 आ गया। अब देखो 18 फैक्टोरियल में 3 जीरो, जब मैं 18 को 5 से डिवाइड करूंगा 3, यहां से आ गई 3 जीरो, 20 के अंदर भी तो एक जीरो है ही, तो 3 यहां से 1 यहां से इसके अंदर आएगी, टोटल मिला के 4 जीरो। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन था ना। क्या देखा, दोबारा रिपीट कर देता हूं मैं। 18 फैक्टोरियल प्लस 19 फैक्टोरियल है, 18 फैक्टोरियल कॉमन लिया तो 1 प्लस 19 आ गया। 1 प्लस 19 की बात करें तो टोटल हो गया 20। अब 20 यहां पे हो गया, 20 के अंदर एक जीरो है ही, 18 फैक्टोरियल के अंदर 3 जीरो है, एक जीरो यहां, टोटल मिला के आ गई 4 जीरो। क्लियर हो गया। तो एक आखिरी क्वेश्चन का मुझे जवाब और दे दो, फिर आपका ये नंबर ऑफ जीरो कंप्लीट हो जाएगा। 126 फैक्टोरियल माइनस 125 फैक्टोरियल, इसके अंदर कितनी जीरो, जल्दी से बता दो, आखिरी क्वेश्चन है ये। 126 फैक्टोरियल में से जब आप 125 फैक्टोरियल घटाएंगे तो कितनी जीरो आएंगी? देखिए सोल्व करते हैं। हाँ, अगर बच्चों आपको लगे ना कि, अ, टाइम कम रह जाता है जो हमारा सोल्व करने का है, तो आप Video को पॉज कर ली, कर लीजिए। जैसे अगर आपका अभी तक आंसर नहीं आया तो अभी Video को पॉज कर लीजिए, निकालें, निकालने के बाद Video को दोबारा चलाएं।
देखो अगर मैं 126 फैक्टोरियल में से 125 फैक्टोरियल माइनस करना चाहूं तो कॉमन क्या निकलेगा, छोटे वाला नंबर यानी 125 फैक्टोरियल कॉमन आ गया। 126 फैक्टोरियल में से पहले 125 फैक्टोरियल कॉमन आ गए तो बच गया 126। जब ये सारा ही कॉमन आ गया तो अंदर एक बच गया। अब क्वेश्चन क्या बन गया, 125 फैक्टोरियल मल्टीप्लाई में 125। अब आप अगर ये सोचो कि इसके अंदर एक भी जीरो नहीं है, 125 फैक्टोरियल के अंदर मैं जीरो निकालूं तो पहले आप 125 फैक्टोरियल में जीरो निकालें, 5 पे जाएंगे 25, फिर 5 पे जाएंगे 5, फिर 5 पे जाएंगे 1, ये आ गया। यानी टोटल मिला के इसके अंदर कितने हो गए, ये 25 5 30 और एक टोटल इसके अंदर आ गई 31, ये यहां तक आ गई। क्या करा हमने, 125 के अंदर चेक करा तो टोटल 31। लेकिन आप इसको खाली नहीं छोड़ सकते, क्यों? क्योंकि इस 125 के अंदर 3 5 है, इस 125 के अंदर 3 5 है। अब खाली 5 होने से तो पेयर नहीं बनता, लेकिन जब मैं 1 से लेकर 125 तक की मल्टीप्लाई कर रहा हूं 125 फैक्टोरियल, इसके अंदर कितने सारे दो एक्स्ट्रा बैठे होंगे, 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22, बहुत सारे। तो इनमें से किन्हीं भी 3 2 के साथ ये 3 5 पेयर बनाएंगे ना, तो ये 3 0 एक्स्ट्रा बनेगी, यानी इसके एंड में आएंगी 34 0। ठीक है, मैं एक बार रिपीट कर देता हूं, हमने क्या करा, 126 फैक्टोरियल में से जब 125 फैक्टोरियल माइनस करा तो 125 फैक्टोरियल कॉमन आ गया। हुआ क्या, 126 माइनस ये सारा बाहर आ गया तो एक, 125। ये फैक्टोरियल था 125, तो इसलिए इस तरह निकाल के देखा 31 जीरो। खाली 125 में 3 5 है, ये 3 5 इसके अंदर जो बहुत सारे दो हैं उनमें से किन्हीं 3 2 के साथ पेयर बना लेंगे तो 3 0 ये बनेगी, 31 यहां से है, टोटल आ गई 34 0। ठीक है, तो ये हमारा पहला पार्ट था नंबर ऑफ जीरो। ऐसे ही नंबर सिस्टम में हम बहुत सारे पार्ट अब आगे करने जा रहे हैं। तो अगला पार्ट आपका होगा यूनिट प्लेस डिजिट, वो हम करेंगे इसे अगली वीडियो में। चलिए बच्चों, बाय बाय, टेक केयर।